आईपी क्लब आईपी क्लब में बर्दे पार्टी, अनुवर्सिरी, किडी पार्टी, फेर्वेल या कोई भी मज़ेदार इविट आप और्गिनाइज कर सकते हैं जब भी मूड पाटी का या लजीज खाने का या सिर्फ सॉंग्स के साथ जैमिंग करने का तो जाना ना भूले वन अनली आईपी क्लब दू विजित आईपी क्लब फोर मोर डीटेल्स कॉंटाक्ट 78093 12112 नमस्कार आप देगरें भी स्टार न्यूज मैं हूँ आपके साथ माधली तिवारी शरवात करेंगे पहली ख़बर से धर्णा देने वालों को नोटिस भेजे गए आपको बितादे ख़बर पंजाब से आ रही है जहां पर किसानों को नोटिस भेज दिये गए हैं दिली में किसानों का अंदोलन चल रहा है और उसा अंदोलन दे सभी वर्गों के लोगों की भागिदारी का समर्धन किया गारा है और अब एनाईये ने धर्णा देने वालों को नोटिस भेजना शरू कर दिया है जिसमें किसानों ने प्रमुख भूमी का निभाई है एनाईये ने बलदेव सिंग सिर्चा के साथ साथ कई पत्रकारों सामाजिक कारी करता हूं और विभिन सिक संगत्नों के नेताओं को भी नोटिस जारी किये हैं इसके बाद आज बलदेश सिंसिर्चा ने एक प्रेस कॉंफरेंस की इसलिए उन्हों ने कहा कि वे घरेलू बादाओं के कारण 17 तारी को NIA के सामने पेश नहीं होंगे। का दो नोटीस आया किस तरहा है तरहा है कल मैंनू तकरीबन शाम जी दे समेट पैर दो टाई बज़े फोन आया सेगा जेदी वेचे उन्हों नहीं अफसर जड़ा दिल्ली तो बोल लिया कि तो अन्यों समनिंग जारी हो या तो अटे बढ़ सवते पेजी हो या तो अनू दिल का भी नौजवाननानों सेक्षितानों आयने वोदा कार ने दस्या कि जड़ा सेपोर जिस्टिक्टर जिसे बंदी बैना उन्हां दे उपर इना उन्हों को पर्चा दर्ज कीता हुए वा यूपी अलार के वोदे बिहाव दे उपर सारे नों पर आया जा रहे है जिदने भी खबर यूपी के हमीरपूर से जहां पर एक उवक का शब मिला है पुलीस जाच में जुट गई आपको बिता दे खबर हमीरपूर से आ रही है जहां पर उत्तर प्रदेश के हमीरपूर जिले में आज एक उवक का शब बढ़ा मिला है जहां घटना इस थल पर कुछ अन्ने लोगों के भी मौजूद होने के साक्षे मिले हैं जिन में से दो मोबाइल और चपकल मौके पर पाए गए हैं वहीं घटना की जानकारी मिलने पर मौके पर पहुंची पुलीस ने शब को कबजे में लेकर कोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है यह मामला मौदहा कोतवारी चित्र में साजन तालाग इलाकी का है यहां केवटरा के रहने वाले संजन इशाद का शब आज सूंसान इलाके में पड़ा मिला शब के पास मिला खुन से उसकी हत्या किये जाने की गवाई दे रहा है तो वहीं शब के पास मेहीं दो मौबाइल और एक चपल मिली है जो हत् अमरितिक के पिता के अनुसार इस वादात को अजान देने वाले तीन लोग हो सकते हैं तो वहीं चश्मिदीदों के अनुसार देल शाम उसे लोडर पर देखा गया है जो घटना स्थल की तरफ गया गया तो आज सुबा जैसे ही लोग नींच से जा गए तो लोगों को एक शब पड़ा मिला उन्होंने सूचना मिलने पर जिसके बाद यहां पर लोगों का तांता लग गया तो वहीं मौके पर पहुंचे पुलीस ने शब को सेल करते हुए मामली की तपतीश शुरू कर दी पुलीस महकमे के आला अधिकारी भी डॉक स्कॉाइट और फॉरेंसिंग टीन के साथ साथ मौके पर पहुचकर मामली की चानवीन में जुब कर लिए हम लोग रात में आग ताप रहते तो रात में दस बजे एक पीक अप गया था तो पीक अप में हमने साथ बजे पहले इनको देखा था घूमते हुए बाकि यह नहीं बता सकते किसके साथ में था यहां पर देखा था आते हुए रात में 10 बजए हम लोग अपने घर में आग ताप रहते तब देखा तब में कितने लोग रहे होंगे पेक अपने यह नहीं देख पा हमने बहुत दूर से देखा था कि पिक अप जा रहा है हम लोग रात में आग आग ताप Chase पासरे निशार जो क्योटरा हुसाइनिया थाना मौधा के रहने वाले थे इंपीडेट बॉड़ी आज मिली है कि साजन तालाब के पास एक कच्छा रास्ता उसी पास 112 नंबर की सूचना पर पुलिस वहां पहुंची है कि पहिचान हुई कोई दूर पर इनका घर है और इनको थोड़ी खरोच और ना को घर चोट लगी थी दिटवाली को पंचार नामा भरके पोस्पार्टम के लिए पेजा गिया है घरवालों ने अभी कोई तहरीर नहीं गिय है इस समय में पूरी जांच चल रही है कि कैसे यह घटना होई जांच के बार या तविर मिलने के बार खबर यूपी के सोन भद्रट से है जहां पर एक महिला पर हमला हुआ है आपको बदार एक खबर सोन भद्रट से आ रही है जहां पर जिला अस्पताल ड्रेफर किया गया है सोन भद्र में हतियार से महिला पर हमला कर दिया गया हमले में महिला गंभीर रूप से घायर हो गई घायर महिला को सामदाइक स्वास्त केंडर में भर्ती कराया गया चिकित्सकों ने महिला की हाला गंभीर देखकर जिला अस्पताल रेफर कर दिया जिलास्पटाल में चिकित्सकों ने महिला को मिखोशित किया भूत प्रेद बताया कारण हत्या का कारण भूत प्रेद बताया जोरा है पुलीस मामने की जांच पड़्ताल में जुब गई है मौत की सूचना पाते ही परिजनों में कोहरा मच गया है पन्नु गंच थानचेतर के बवनगवाः गां की था इसमें भूत परेत के पकारण इसका जान मार दिया पैँ क्यों यह भूत परेत के चक्क्र में इनको मार दिये हैं कि भूत लगाई है को पूकरा यह कि बहुत दिन से यह हमला किसी दारदार अंतियार से कितने बजे की घटना है तीन बजे की क्या नाम है मिर्तिकागा इसमें किसी परधान का नाम आ रहा है तो यह परधान भी थे इसमें हाँ वो कह रहा है कि मारो हम देख लेंगे हुआ था इसमें जो है भी जंदर है खबर यूपी के बहराई से है जहां पर करोड़ो रुपे का गोटाला सामने आया है आपको बता दे कि खबर बहराई से आ रही है जहां पर Medical College निर्माण के गोटाले में फसे राज के निर्माण निगम के अवर अभियनता को पुलीस ने गिरिफतार कर जेल भीज दिया है करीब 15 करोड के गोटाले के मामले में अभियनताओं ने समेथ कुछ फर्मो के मालिक को मिलाकर 40 लोगों के खिलाफ सितंपर माह में कोतवाली देहाद थाने में मुकदमा गर्च किया गया था इस घोटाले में गिरतारी के लिए पुलीस अदिक्षक ने टीम का गठन किया था पुलीस टीम ने इस घोटाले के आरोपी गाजीपुर के नोनहरा थाने के ग्राम शकपुर निवासी राम अधार सिंग्यादव को गोमती अगर लगनाओ के रंजीत खंड मोड के पास से धर्दबोचा जिसके बाद उसे जेल भेज दिया गया है पुलीस अदिक्षक डॉक्टर विपिन मिशा का कहना है कि अभी मुकदमे की विवेचना की जा रही है अन्ने लोगों की भी गिरिफतारी चार्च के बाद की राइज के मेडिकल कॉलेज के निर्माण में कारेदाई संसा और ठेकेदारों ने जमकर मलाइक आदी थी मेडिकल कॉलेज के निर्माण का जिन्मा राज के निर्माण निगम को मिला था जिसके लिए शाशन ने करीब 189 करोड का बजट जारी किया था जिसमें जमकर घोटा कि पुष्टी हुई है जिस पर निर्मान निगम के अभी अंता हुआ फर्म के ठेकेदारों समय 40 लोगों के खिलाब सितंबर महा में कोतवाली देहाद में मुकद्ना दर्च कराये गया था थानकोतवाली देहाद छेद में पंजीकित मुकद्मा अपराज संख्या 447 वटे 20 धारा 419, 420, 467, 468, 471, 466 और 409 आईपीसी के मुकद्मे विवांचित अभियुक्त रामधार सिंग्यादो, सनाफ्षरी रामरतन सिंग्यादो, निवासी, सक्करपूर, ठाना नुनहरा, जनपत गाजीपूर, उम्रलगभर, पचपन वर्सको, श्रीमान कुलिस, अधिक्षक महोदे के निर्देशन में गठित टीम द्वारा गिरिफतार किया गया है, अभियुक्त प्रोप्त को न्याए खिरासत में लेकर माननी नियाले रवना किया गया है हाल में जाकर लंगर हौल को देख हैरान होते हुए लंगर घर के रसोई घर के दर्शन कर गुरु जी का शुकराना किया, इस मौके पर उन्होंने कहा कि यह आकर सचखन श्री हर्मिंदिर साहिर पहुंचकर गुरु घर नमस्तक होकर आशरवाद लेकर वाहे गुरु का शु सुकून मिला है, उन्होंने कहा कि यहां कोरोनमा अमारी के दोरान श्रदालों में उत्सा देखने को मिला, जिसमें श्रद्धा की बहुत भावना देखने को मिली है आपको बतादे खबर, पंजाब के अमरित सर से आ रही है, जहां पर फ्रांस के राजदूद पहुंचे हैं, अर्मिंदर साहिर पहुंचकर गुरु का नसमस्तक करके उन्हों का शुवाद लिया है आपको बतादे खबर, अमरित सर से है पुरानी रंजिश के चलते गोलियां चलिए आपको बता दे खबर अम्रिश सर से आ रही है जहाँ पर पुलीस अधिकारी जाच हुटिक रहे हैं अम्रिश सर के थाना सुल्तान द्विंट के अधिन आती पुलीस चौकी कोर्ट मिद सिंग के इलाकी इश्वर नगर में उस समय संसनी फैल गई जब दो मोटर साइकल सवार यूबुकों की और से पुरानी रंजिश के चलते हवा में गोलियां चलाए गई फरार हो गई पुलीस अधिकारी मौके पर पहुँचे जांच की शुरू धाना सुल्तान द्विंट की पुलीस चौकी कोर्ट मिद सिंग के इलाका इश्वर नगर में कल देर रात पौने ग्यारा बजी के करीब दो मोटर साइकल सवार यूबुकों की और से हवा में कोलियां चलाए गई जानकारी देते हुए पेडित पुलबीर कौर ने बताया कि दो महीने पहले बच्चों की छोटी सी बात को लेकर बड़ों में छगडा हुए था बात पुलीस थाने तक पहुँच रहे थी जिसकी शिकायत भी दर्च कराए गई लेकिन पुलीस ने उस मामला दर्च करके भी कोई कारवाई नहीं की कल देर रात दो यूवक मोटर साइकल पर सवार होकर आए और हमारे घर के बाहर आकर गंदी गोलिया निकालनी शुरूर की हवा में चार पांच हवाई फाय भी किये गए सबी लाकों के लोग इखटा हुए तो वहां लोग भाग गए आज हम सुभा स पुलीस के पास शिकायदर्च करवाने आएं लेकिन पुलीस की ओर से कोई कारवाई नहीं की जा रही है हम लोग प्रशासन से इंसाब की मांग करते हैं कि नारोपियों को ग्रिफतार कर जल से जल कारवाई की जाए वहीं थाना सुल्तान विंड के पुलीस अधिकारी पुलीस सिंग ने बताया कि पिछले साल 28 नवंबर को एक शिकायत दर्च की गई थी इश्वर नगरी गली नमबर एक की कुलबीर कौर की ओर से जिसमें बच्चों की लड़ाई के चलते मामला दर्च किया गया था जिसमें मुकेश खन्ना और उसके परिवार के लोगों के खिलाब मुकदमा दर्च किया गया था जिसमें उनके लड़के ने अदालत से अपनी जमानत करवा दी बाकी मुकेश खन्ना और उसके पत्नी फरार चल रही है आज कुलबीर कौर ने बताया कि कर रात आरोपी उनके घर के बाहर हवाई फाय कर गंदी गालिया देते हुए फरार हो गए हमने इलाके में जाकर जाच की हमें जो इन्होंने बताय कि उस अधार पर कारेवाई की जाएगी कारून के साथ किसी को खिलवार करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी इस्वर नगर तरलोग जांज़गर गली नंबर एक दे रहन वाले हैं बच्चान बच्चान दी लड़ाई हुए या थे मुड़के उनने गुंडे बलागे ते कर दी तोड़पान की ती या दो मीने ओगे इस गल नू थाई नमंबर दी गाला तो तो बाद मुड़के रात है बाई नहीं चार सो बुइन जादा पर्चा आया कोई कारवाई ने किती है नहीं बंदा फड़के शाड़ देता है देखो एक पहला ना दो ते रहांदी आप सी जड़ी एक थोड़ी जी किसे बच्चिया नू लएके लड़ाई हुई सी कोई दो कमीने पहला दी गाल ला उदे वेच एक ते रहगी सी की मुकेश खना ते एक जड़ी ए लेड़ी है उदा ना सी कुलबीर कौर उदो कुलबीर कौर दे ब्यान ते केस रिजिस्टर हो गया सी मुकेश खना उदी वाइफ ते और उदे लड़के ते सो ओदे वेच जड़ा उदा लड़का बंदन खना आया ओदी अदालत चो बेल हो इसी ते वो इन्वेस्टिगेशन जॉइन कर गया सी ते जड़ा मुकेश खना ते ओदी वाइफ है उना दी ये अरेस्ट नहीं परी तो ए पार्टी जड़ी कंप्लीनेंट है जना ने पहला पर्चा दर्ज कराया आया एए एलेज कर देया के कल रात नूवी ओना ने बंद्या ने ही आके हवाई फायर पीकता है पुलीस ने उत्ते जाके मौका देख्या सब कुछ विख्या इनादी इसी स्टेट्मेंट लमांगे जो स्टेट्मेंट देंगे असी कॉर्डिंग्ली दो कारवाई करांगे और दोश्यन उपक्ता ख़वर पंजाब के अमरित सर्थे हैं जहां पर दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है अपनी बेहन के साथ उसके ताइप लड़के ने दुशकर्ण किया है पेड़ित लड़की के रिष्टेदार की ओर से ठाना गेत हकी में एक शिकायत दर्ज करवाइगे है उनकी एक रिष्टेदार की साथ साल की लड़की है वे अपनी दादी के पास रहती है उसके साथ उसके सगेताय के लड़के ने अपने चाचा की लड़की के साथ दुशकर्म कर डाला पुलीस अदिकारी रंजीत सिंग ने बताया कि हमने कारवाई करते हुए पेड़ित लड़की का मेडिकल करवाया जिसमें दुशकर्म की पुष्ची हुई है जिसके चलते हमने आरोपी लड़के अमन को गिरिफ्तार कर लिया है लड़की गुरुनाना कुरा कोट खालसक ही रहने वाई है इसके दो और भाई है जो अपनी दादी के साथ रहते हैं इनके माबाप की मौत हो गए है पास में ही रहते है अमन जो पेड़ित लड़की के सगेताय का लड़का है उसने अपने चाचे की लड़की के साथ दुशकर्म गया ने आरोपी को मानयोग अदालक में पेश कर इसका 5 दिन का पुलीस रिमान हासिल किया है इसके और पूछताच की जा रही है। गल्द कम कीता है। रही है। पेश किता है। पांच देंदर माल सानु खासल है। जो सारी अगली जरी तब तीस सारी इन्वस्टिकेशन चल रही है। खबर पंजाब के गुर्दासपूर से हैं जहां पर किसानों ने आईटी सेल शुरू किया था। जिसके साथ अभी तक लाखो लोग जुट चुके हैं। इस आईटी सेल को दिल्ली से चलाया जा रहा है। आईटी सेल को चला रहे गुर्दासपूर के आलमा के नौजवान ने बताया कि कुछ लोग किसानी संगर्ष को बदनाम करने के लिए फंड की मांग कर रहे हैं। लेकिन संयुक किसान और्षे ने किसी से पंड नहीं मांगा है। इस बारे में जानकारी देते हुए आईटी सेल के इंचार्ज बलजीत सिंग ने बताया कि जो बात सामने आ रहे है कि उनके आईटी सेल का सर्वर कनाड़ा से चल रहा है। उसमें बिलकुल भी सही बात नहीं है। वो अपने आईटी सेल के तमाम सोशल मीडिया हैंडल्स को या तो दिल्ली बॉर्डर से चला रहे हैं या फिर पंजाब हरियाना या यूपी से ऑपरेट किया जा रहा है। जोरत पढ़ने पर सॉफ्ट्वेर जरूर अमेरिका, कनाड़ा या अन्य किसी बाहर के दिश से लिया जा रहा है। लेकिन जो ये बातें निकल कर आ रही हैं कि आईटी सेल लगातार कनाड़ा से चल रहा है। उसमें कोई भी सत्य नहीं है। विदेशी फंडिंग पर बलजीत सिंग ने कहा कि वो अपने किसी भी सोशल मीडिया हैंडल के जरीए फंडिंग नहीं ले रहा है। कुछ लोग उनकी फेक आईडी बनाकर फंड की मांग कर रहे हैं। हम अपील करते हैं कि लोग उन्हें कोई भी पैसा ना दे। बलजीत ने कहा कि जब भी पैसे की जौरत पड़ती है तो उसके लिए तमाम किसान यूनियन पैसा इखटा करती है। बलजीत ने कहा कि उनके सोशल मीडिया पर कुल मिलाकर 25 लाग के आसपास सब्सक्राइबर हैं। जो भी वीडियो या इंफोर्मेशन वो सोशल मीडिया पर शेयर करते हैं उसकी रीच 17-18 करोड तक पहुच जाती है। मेरा नाम बलजीत सिंग है जी मैं किसान एकता मोर्चे ITCell का हैड हूँ और पिछले एक मीने से इसको चला रहा हूँ और बाते को सामने आई थी कि हमारे उपर क्वार्चन रेज हो रहा था कि हम लग इसको कैनड़ा से प्रेट कर रहे हैं ना तो हम लोग इसको कैनड़ा से प्रेट कर रहे हैं हम लोग इसको इदर ही दिल्ली बॉर्डर पे उपर प्रेट कर रहे हैं जहां पंजाब से जहां हरेना यूपी यह वाली बारत से हम लोग इसको प्रेट कर रहे हैं हम कहीं भी कैनड़ा से प्रेट नहीं कर रहे हां सौफटवेज जो हमें सौफटवेज चाहिए होते हैं, हम भारत से भी ले सकते हैं, हम कई उस से भी ले सकते हैं, कहीं से भी ले सकते हैं, अगर हमें जुरुरत पड़ती है, तो उसमें तो कोई प्राबलम होनी नहीं चाहिए, Secondly, एक question ये भी raise हुआ था, कि हम funding, जो हमारी funding है वो बाहर से है, हम लोग funding कहीं से भी ले रहे, बाहर की तो छोड़िये, हम लोग भारत से भी किसी से funding नहीं ले रहे, और हमने ये openly, ये बात बोल चुके हैं, अपने platform के जरीए, हमारी video डली हुई है, live session है, बीबी से नहीं में I think cover करा हुआ है, कि हम लोग funding नहीं raise करेंगे, हमारे नाम पे अगर कोई fake page बना के आप से funding की demand करता है, किसी को funding मत दीजिए, हमें पैसों की जरूरत नहीं है, फिलार के लिए बस इतना ही देखते रहे, विस्टान न्यूस, नमस्कार. है यू, welcome to IP club, and also family restaurant with indoor as well as terrace dining. IP club में birthday party, anniversary, kitty party, farewell या कोई भी मज़ेदार event आप organize कर सकते हैं. So, जब भी मूड पाटी का, या लजीज खाने का, या सिर्फ songs के साथ jamming करने का, तो जाना ना भूले, one and only IP club. Do visit IP club. For more details, contact 78093-12112.